Now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello बच्चों, welcome to biophysics zone. पिछला चैप्टर हमने देखो इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में हमने ये किया था कि जो हीटिंग इफेक्ट के बारे में पढ़ा था, इलेक्ट्रिक करंट के हीटिंग इफेक्ट के बारे में हमने पढ़ा था। तो क्या हीटिंग इफेक्ट के अलावा कुछ और इफेक्ट भी हैं इलेक्ट्रिक करंट के? तो ये हम इस चैप्टर में देखेंगे। ये चैप्टर किस पे बेस्ड है? Magnetic effect of electric current पे। इस ये क्या कह रहा है कि जब भी किसी वायर में इलेक्ट्रिक करंट पास करवाएंगे तो उसमें मैग्नेट की तरह प्रॉपर्टीज़ वहाँ पे पैदा हो जाएंगी, यानी मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। कोई भी करंट कैरिंग वायर जो होता है मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। चलो इसको देखते के लिए हम एक एक्टिविटी करके देखते हैं। इस एक्टिविटी में देखो क्या है, ये हमने देखो यहाँ पे एक ये कार्डबोर्ड का टुकड़ा है, इसके ऊपर हमने कंपास नीडल रखी हुई है। कंपास नीडल क्या होती है कि जब ये किसी मैग्नेट के पास लेके आएंगे जब इस कंपास को, तो क्या होता है इसकी जो ये नीडल है ये मैग्नेटिक मटेरियल की बनी होती है, तो ये डिफ्लेक्ट करना शुरू कर देती है। जब भी इसके अराउंड कोई भी Magneticfield होगा तो ये जो नीडल है ये डिफ्लेक्ट हो जाएगी, अपने पाथ से हिलना शुरू कर देगी। तो इस सर्किट के अंदर देखो हमने क्या लिया है, एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये आर, ये एम मीटर है। एम मीटर, एम मीटर क्या करता है, ये करंट को मेजर करने का काम करता है, करंट की वैल्यू फाइंड आउट करता है इस सर्किट के अंदर। फिर इसमें ये बैटरी लगी हुई है करंट की सप्लाई के लिए, यहाँ पे हमने बैटरी लगा रखी है। और ये क्या है, की, की को क्लोज करेंगे तो इस सर्किट के अंदर करंट फ्लो होगा, और अगर इस की को हम ओपन कर देंगे तो करंट फ्लो करना बंद हो जाएगा। तो क्या करेंगे, जब हम इस की को क्लोज करेंगे तो क्या होगा, इसमें करंट पास करना स्टार्ट करेगा। करंट पास करना स्टार्ट करेगा तो हम क्या ऑब्जर्व करेंगे कि ये जो इस कंपास की जो नीडल है ये डिफ्लेक्ट हो जाएगी अपने पास से, ये हिलना शुरू कर देगी। तो इसके हिलने का मतलब क्या है कि इसके अराउंड कोई Magneticfield है, यानी Magneticfield कहाँ से आया, जब इस वायर में करंट फ्लो हुआ तो इसके अराउंड एक Magneticfield क्रिएट हो गया, उस Magneticfield की वजह से इस कंपास की जो नीडल है वो हिलना स्टार्ट कर देगी, यानी इससे हम करंट को डिटेक्ट कर सकते हैं। क्लियर है? तो यानी इससे हमें क्या पता चला है कि जब नीडल डिफ्लेक्ट हो रही है यानी उसके अराउंड क्या है, कोई Magneticfield है। इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म यानी ये आपस में क्या है, लिंक है। जब भी इलेक्ट्रिसिटी होगी तो वहाँ पे मैग्नेटिज्म की बात करेंगे। तो इस चैप्टर में आगे हम इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के बारे में पढ़ेंगे, इलेक्ट्रिक मोटर्स के बारे में, जनरेटर के बारे में पढ़ेंगे, जिनमें हम करंट और मैग्नेटिज्म दोनों का यूज़ करेंगे। उसके बाद बच्चों देखो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Magneticfield और फील्ड लाइंस। Magneticfield और फील्ड लाइंस, फील्ड लाइंस क्या होती हैं, देखो जैसे हमारे पास कोई बार मैग्नेट है, ये देखो ये बार मैग्नेट है, यहाँ पे ये मैग्नेट का टुकड़ा है, इसको हम बार मैग्नेट बोलते हैं। इसके एक साइड यहाँ पे एन लिखा रहता है, ये नॉर्थ है और ये क्या है, साउथ। तो ये जो बार मैग्नेट है इसके अराउंड जो है इसकी जो Magneticfield होता है Magneticfield lines की फॉर्म में होता है, जिनको हम फील्ड लाइंस भी बोलते हैं। तो जब भी इस बार मैग्नेट के आस नज़दीक हम कोई भी कंपास नीडल लेके आएंगे तो वो क्या होगी, वो डिफ्लेक्शन शो करेगी।
यानी इसके राउंड Magneticfield होगा तो उसका, क्योंकि मैग्नेटिक मटेरियल की जो बनी हुई है सुई वो क्या करेगी, डिफ्लेक्ट हो जाएगी अपने पाथ से। अगर हम किसी बार मैग्नेट को धागे से बांध के फ्रीली उसको सस्पेंड कर देंगे यानी लटका देंगे तो वो हमेशा नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही आके रुकेगा। उसका जो नॉर्थ पोल होता है तो अगर वो जो बार मैग्नेट है उसका जो, जो भी पोल नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ होगा उसको हम नॉर्थ पोल मान लेंगे, और जो उसका साउथ डायरेक्शन की तरफ होगा वो उसको हम साउथ पोल मान लेंगे। अब इसकी नॉर्थ साउथ पोल्स में क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, बार मैग्नेट की क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, फील्ड लाइंस क्या है, अब इसके बारे में देखते हैं। तो देखो ये हम बार मैग्नेट की डायग्राम ड्रॉ कर रही हूँ मैं। ये बार मैग्नेट है हमारा। कोई भी मैग्नेट का जो पीस होता है इस फॉर्म में उसको हम बार मैग्नेट बोलते हैं। ये उसका होता है नॉर्थ, एक होता है उसका साउथ। तो इस बार मैग्नेट की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, वो प्रॉपर्टीज़ क्या है देखो, इनको बोलते हैं पोल्स। ये है इसका नॉर्थ पोल और ये है इसका साउथ पोल। तो अगर देखो, अगर हम इसके पास एक, एक और बार मैग्नेट यहाँ पे लेके आए, उसका नॉर्थ पोल यहाँ पे लेके आए तो क्या होगा, रिपल्शन होगी। और अगर हम इस नॉर्थ पोल के पास किसी दूसरे बार मैग्नेट का साउथ पोल लेके आए तो क्या होगी, अट्रैक्शन होगी। तो हम क्या लिख सकते हैं, like poles repel each other. जो सेम पोल होते हैं वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं। साउथ साउथ को रिपेल करेगा, नॉर्थ नॉर्थ को रिपेल करेगा। और अगर अनलाइक पोल्स हो हमारे, unlike poles attract each other, अगर इसके पास साउथ लेके आए तो अट्रैक्ट करेगा, या फिर इस साउथ के पास अगर हम कोई दूसरे मैग्नेट का नॉर्थ पोल लेके आए तो वो क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। अब अगर देखो इस बार मैग्नेट को हम बीच में से तोड़ दें, इसके दो पीस अगर हम कर दें तो क्या होगा। अगर देखो इस बार मैग्नेट के हम दो पीस कर दें, जैसे हमने सपोज यहाँ पे इसके दो पीस कर दिए, तो ऐसा नहीं है कि ये यहाँ पे नॉर्थ पोल रह जाएगा और ये साउथ पोल रह जाएगा। यही सोच रहे होंगे ना आप कि ये नॉर्थ पोल हो जाएगा, ये साउथ पोल हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा। देखो क्या होगा, ये यहाँ पे इसका नॉर्थ पोल आ जाएगा और यहाँ पे इसका साउथ पोल। सिमिलरली दूसरे पीस का भी ये नॉर्थ पोल हो जाएगा, ये साउथ पोल। यानी अगर इस बार मैग्नेट के हम जितने मर्जी पीस कर लें, छोटे से छोटा जो पीस होगा उसके पास हमेशा दो पोल होंगे, कभी भी मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं करता है, हमेशा जो है ये डाईपोल में रहता है। डाई मीन्स दो पोल में रहेगा, नॉर्थ और साउथ में। क्लियर है ये प्रॉपर्टी। उसके बाद देखो अब Magneticfield lines क्या होती हैं। Magneticfield lines, जो बार मैग्नेट के अराउंड जो Magneticfield है, तो वो जो Magneticfield lines की फॉर्म में होता है। देखो तो अगर बार मैग्नेट ऐसे ड्रॉ किया है हमने, जो फील्ड लाइंस होंगी इसके लिए एक एक्टिविटी करेंगे। यहाँ पे अगर हम आयरन फिलिंग्स डाल दें, आयरन का पाउडर करके इस बार मैग्नेट के आसपास अगर हम डाल दें तो क्या होगा, वो जो आयरन का पाउडर है वो अपने आप को इस तरह से अरेंज कर लेगा। तो वो जो पाथ हमें दिखाई देगा वो होगा इसमें Magneticfield. ये देखो जैसे इस डायग्राम में दिखा रखा है, ये हमारा बार मैग्नेट है, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। यहाँ पे हमने आयरन का पाउडर डाल दिया तो क्या होगा, ये जो आयरन का पाउडर है ये अपने आप को इस पैटर्न में अरेंज कर लेगा। देखो यहाँ से ऐसे दिख रहा है हमें कि नॉर्थ पोल से लाइनें निकल रही है और साउथ के अंदर एंटर कर रही हैं। ऐसे यहाँ से नॉर्थ पोल से निकल रही है और साउथ के अंदर एंटर कर रही है। तो Magneticfield ड्रॉ करने के लिए हम एक और मेथड यूज़ कर सकते हैं। देखो क्या करेंगे, यहाँ पे ये बार मैग्नेट हमने रखा है, ये इसका नो साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है। यहाँ पे एक कंपास नीडल रख देंगे तो वो क्या होगा, कंपास नीडल की क्या प्रॉपर्टी है, वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही आके रुकती है। तो ये थोड़ी सी डिफ्लेक्ट होगी अपने पाथ से और नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अलाइंड हो जाएगी। तो ये इसका हो जाएगा नॉर्थ, ये उसका हो जाएगा साउथ। तो इस नीडल की पोजीशन को हम बार बार चेंज करेंगे। देखो पहले ही इस पोजीशन पे रखी थी, फिर यहाँ रखेंगे तो ये अपने आप थोड़ी सी बैंड हो जाएगी, फिर यहाँ रखेंगे, ऐसे बार बार इसकी पोजीशन को चेंज करते रहो। बार बार चेंज करेंगे तो जो नीडल है अपने आप ही ये इस इस यहाँ पे आके ये बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट हो जाएगी। क्लियर। उसके बाद ये फिर से यहाँ पे इस साइड बैंड होना शुरू हो जाएगी। तो ऐसे ही इस पोजीशन को चेंज करके हम ये हमारे पास एक लाइन आएगी, कंपास नीडल को हटा के सभी डॉट्स को हम ऐसे ज्वाइन कर देंगे तो ये हो जाएगी हमारी Magneticfield लाइनें। ऐसे ही हम कितनी भी Magneticfield लाइन्स इसके अराउंड यहाँ पे हम ड्रॉ कर सकते हैं। Magneticfield लाइंस ड्रॉ कैसे करती हैं, देखो ये नॉर्थ से निकलती है और साउथ के अंदर क्या है एंटर कर जाती है इस तरह से। ये ऐसे कट नहीं करेंगी। ये देखो यहाँ पे इस तरह से नहीं बनाना है आपने, इसको दोबारा बना लेते हैं डायग्राम को। देखो ऐसे हो जाएगा, north pole south pole, north से निकलेगी साउथ के अंदर एंटर करेगी। ऐसे ही नीचे की साइड नॉर्थ से निकल के साउथ के अंदर एंटर करेगी। तो डायरेक्शन दिखाएंगे हमें इस तरह से हम इसकी कि नॉर्थ से निकली है ये और साउथ के अंदर एंटर करेंगी। अब ऐसा नहीं है कि इस बार मैग्नेट के अंदर फील्ड लाइंस नहीं है, ये साउथ के अंदर जाके कहाँ चली गई, ये साउथ से ऐसे साउथ से निकल के नॉर्थ में जाएंगे और फिर से नॉर्थ से निकल के साउथ में जाएंगी। क्लियर है ये? तो ये मैग्नेट के फील्ड लाइंस को ड्रॉ करने का पैटर्न है। एक और फील्ड लाइन हम ऐसे बना सकते हैं, देखो नॉर्थ से निकलेंगी और साउथ के अंदर एंटर करेंगी। तो ऐसे हम जितनी मर्जी इसकी फील्ड लाइंस ड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन जितना ज़्यादा हम इस मैग्नेट से दूर जाएंगे तो फील्ड लाइंस जो ये साइज़ इनका बड़ा होता रहेगा और एक टाइम पे ये फिर Magneticfield भी क्या है कि कुछ एरिया तक ही रहेगा। ये नहीं है कि इससे हम कितनी भी ज़्यादा दूर चले जाएंगे तो वहाँ पे भी Magneticfield, ऐसा नहीं है। एक टाइम पे जाके ये वहाँ पे ख़त्म हो जाएगी Magneticfield लाइंस।
तो इस तरह से आपने ये Magneticfield lines को ड्रॉ करना है। देखो Magneticfield लाइन से क्या होती है, ये कर्व्ड लाइन होती है, इस तरह से कर्व्ड लाइन होंगी। तो इस अगर इस कर्व्ड लाइन पे हम यहाँ पे अगर कोई पॉइंट ले, सपोज मैंने यहाँ पे पी पॉइंट ले लिया, तो इस पी पॉइंट पे अगर एक टेंजेंट ड्रॉ करें इस तरह से, टेंजेंट जो टच करती हुई एक लाइन है, जो इस कर्व्ड लाइन को टच करती हुई ये मैंने स्ट्रेट लाइन यहाँ पे लगाई है, ये क्या है हमारा टेंजेंट है। तो ये टेंजेंट क्या शो कर रहा है, ये यहाँ पे Magneticfield की डायरेक्शन को शो कर रहा है। तो यहाँ पे हम जितने भी पॉइंट अगर ले लेंगे और टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो हर एक टेंजेंट हमें Magneticfield की डायरेक्शन दे देगा। तो देखो अब properties of Magneticfield lines पढ़ ले। प्रॉपर्टीज ऑफ फील्ड लाइंस देखो, फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, Magneticfield lines emerge from north pole and merge at south pole outside the magnet. जैसे हमने डायग्राम में ड्रॉ किया था कि जो फील्ड लाइंस है वो बार मैग्नेट के नॉर्थ पोल से निकल के साउथ पोल में एंटर करती है, मैग्नेट के बाहर की बात है ये। लेकिन अंदर क्या होगा, जब मैग्नेट के अंदर जाएंगी तो वो साउथ पोल से निकल के दोबारा से नॉर्थ पोल के अंदर एंटर करती हैं। Inside the magnet magnetic field lines emerge from south pole merge at north pole, north pole के अंदर चली जाती है। They are close continuous curves, इसलिए इन्हें क्लोज कंटिन्यूअस कर्व्स भी बोलते हैं, क्योंकि देखो क्लोज कर्व ही बना रही है, नॉर्थ से निकल के साउथ में जाएंगी, साउथ से निकल के दोबारा से नॉर्थ में जा रही हैं, तो यानी एक लूप फॉर्म कर रही है, लूप बना रही है, तो इसलिए इन्हें क्लोज कंटिन्यूअस कर्व्स भी बोलते हैं। अगर ये मैग्नेट के अंदर नहीं होती तो इसको हम कंटिन्यूअस नहीं बोल सकते। तो ठीक है बच्चों, यहाँ तक हमने किया है, इसके बाद जो बाकी प्रॉपर्टीज़ बची है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। हेलो बच्चों, बाकी जो देखो प्रॉपर्टीज़ बची हुई थी हमारी Magneticfield lines की वो कर लेते हैं। यहाँ तक हमने प्रॉपर्टीज़ की थी कि जो Magneticfield lines है वो क्लोज कॉन्टिन्यूअस कर्व्स होती हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है magnetic field is strong where field lines are crowded. जितनी ज़्यादा फील्ड लाइंस होंगी किसी जगह पे तो उतना ज़्यादा वहाँ पे स्ट्रॉन्ग Magneticfield होगा। देखो इस तरह से, देखो जितनी फील्ड लाइन से ज़्यादा होंगी, क्राउडेड होगी, तो यहाँ पे फील्ड ज़्यादा है, ज़्यादा मैग्नेटिक स्ट्रॉन्ग Magneticfield है। और अगर Magneticfield lines यहाँ पे क्राउडेड नहीं है, ऐसे ही है, दूर दूर है, मैग्नेट से काफ़ी दूर चले गए हम, तो वहाँ पे तो फील्ड लाइन से क्राउडेड नहीं होंगी, तो यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा Magneticfield है यहाँ पे वीक Magneticfield होगा, और जहाँ पे ये क्राउडेड थी वहाँ पे क्या होगा, स्ट्रॉन्ग Magneticfield होगा। क्लियर है ये प्रॉपर्टी? ठीक है, उसके बाद देखो फिफ्थ पॉइंट देख लेते हैं। ये पॉइंट हमने देखो कर लिया है, magnetic field is weak where field lines are not crowded. Next है no two field lines cross each other. दो Magneticfield lines कभी भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर सकती। देखो इस तरह से ये क्रॉस कभी नहीं कर सकती ऐसे।
ठीक है, सपोज एक फील्ड लाइंस ऐसी चली गई, एक फील्ड लाइन ऐसी चली गई, तो ये सिचुएशन कभी भी पॉसिबल नहीं हो सकती। इसका क्या रीज़न है, ये क्वेश्चन भी आ सकता है, why two magneticfield lines cross each other. तो देखो इसमें क्या रीज़न बताना है कि if two field lines cross each other then at point of intersection there are two directions of magnetic field which is not possible. देखो अब तक ये नहीं पढ़ा है हमने कि ये जो Magneticfield की जो ये Magneticfield हमें डायरेक्शन कैसे पता लगेगी। देखो यहाँ पे ये पता लगेगी हमारे पास, देखो कोई भी कर्व जो फील्ड लाइन है, यहाँ पे जो पॉइंट पी मैंने लिखा है इस पॉइंट पे हम ये टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो ये Magneticfield की डायरेक्शन को दिखाएगा। तो अब देखो यहाँ पे देखो अगर हमारे पास ये सपोज एक फील्ड लाइन ये है और एक फील्ड लाइन ये है टू, तो जब यहाँ पे एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन यहाँ पे है इसका, सपोज कोई भी पॉइंट पी ले लिया, तो इस लाइन का जो हम टेंजेंट ड्रॉ करेंगे वो इस तरह से आएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। सेकंड लाइन का भी टेंजेंट ड्रॉ यहीं पे होगा, इस तरह से हो जाएगा, ये सेकंड लाइन का टेंजेंट ड्रॉ हो गया। तो देखो एक डायरेक्शन तो ये आ गई और एक डायरेक्शन ये आ गई, तो किसी भी सिंगल पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे दो डायरेक्शन पॉसिबल हो सकती है, बताओ, नहीं हो सकती ना। तो देखो इस पॉइंट पे दो डायरेक्शन पॉसिबल नहीं हो सकती, इस वजह से ये जो दो फील्ड लाइंस है कभी भी आपस में इंटरसेक्ट या क्रॉस नहीं कर सकती।